सो, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे इस boat wave flex connect smart watch को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स जो है कैसे यूज़ कर सकते हैं। उससे पहले कुछ फीचर्स बता दूँ आप smartwatch से कैसे यूज़ कर सकते हो। सो अगर आप कुछ इस तरीके से डिस्प्ले में प्रेस करके रखते हो तो कुछ इस यहाँ से वॉच फेसेस कुछ चेंज कर सकते हो। इसी के साथ बात करो अगर हम स्लाइड डाउन करते हैं एंड यहाँ से अगर हम सेटिंग में जाते हैं then यहाँ से आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से जो है आप टाइम आउट मतलब कितने सेकंड बाद डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए वो सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से टाइम सेट कर सकते हो। टाइम सेट पे अगर आप क्लिक करते हो यहाँ पे आप टाइम एंड डेट जो है सेट कर सकते हो। अगर यहाँ पे हम डेट सेट कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे A M P M select करके एंड उसके बाद यहाँ पे हम टाइम सेट कर सकते हैं। टाइम फॉर्मेट भी आप सेट कर सकते हो ट्वेल्व और twenty four hour smart watch से ही कुछ इस तरीके से जो है कर सकते हो। यहाँ से आप क्यू आर कोड को स्कैन करके ऐप डाउनलोड कर सकते हो जिससे हम इसको कनेक्ट करेंगे एंड यहाँ से आप रीसेट कर सकते हो इसको। इसी के साथ बात करें अगर हम इस साइड स्लाइड करते हैं तो मेनू ओपन हो जाता है जहाँ से कुछ फीचर्स आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। फ़ोन का यहाँ पे ऑप्शन है जो कि हम आगे देखने वाले हैं एंड कुछ इस तरीके से कंप्लीट इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ से अलार्म सेट कर सकते हो, वेदर देख सकते हो एंड फाइनली कुछ इस तरीके से जो है वॉच को कुछ यूज़ कर सकते हो। एंड आगे बात करें कंप्लीट कनेक्ट करके कैसे यूज़ करना है तो कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ से ऐप आपको डाउनलोड कर लेना है। ये ऐप है बोट हब करके ये ऐप है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे। ये ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। सो ये ऐप हमने डाउनलोड कर लिया है एंड डाउनलोड करने के बाद एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, फ़ोन का इंटरनेट ऑन होना चाहिए, फ़ोन का आपका ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, लोकेशन ऑन होना चाहिए, ठीक है। ये तीन चीज़ आपको ऑन रखना है। उसके बाद ये ऐप को ओपन करना है कुछ इस तरीके से एंड ओपन करते हैं कुछ इस तरीके से। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको फ़ोन नंबर डालना है यहाँ पे, ठीक है। आपका जो भी फ़ोन नंबर है यहाँ पे डाल के वेरीफाई कर देना है, तो वो हम कर लेते हैं। सो देख सकते हैं हमने फ़ोन नंबर डाला। फ़ोन नंबर डालने के बाद ओटीपी आया। ओटीपी डालने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पे हमें स्किप कर देना है, ठीक है, स्किप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नेम और आपको ईमेल एड्रेस ये डालना पड़ेगा, तो ये आपको यहाँ पे डाल देना है। आपका नेम और ईमेल एड्रेस जो है यहाँ पे डाल देना है, तो यहाँ पे मैं फिलअप कर देता हूँ। ईमेल और नेम डालने के बाद जस्ट आपको साइन अप पे क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू करना है, कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। कंटिन्यू करने के बाद आपका जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ जो भी है वो आप सिलेक्ट कर लेना है, फिर से नेक्स्ट कर देना है। अपना जो है हाइट सिलेक्ट कर लेना है एंड हाइट सिलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ से नेक्स्ट कर देना है एंड इसके बाद वेट सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से सेव कर देना है। कुछ इस तरीके से कंप्लीट सेटअप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो लोकेशन एंड ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए, यहाँ पे बता रहा है, तो जो हमने ऑलरेडी ऑन कर लिया है। उसके बाद नेक्स्ट करना है, फिर से जो है यहाँ पे नेक्स्ट करना है, फिर से जो है यहाँ पे डन करना है। उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट पेयरिंग पे आपको क्लिक करना है। इससे पहले स्टार्ट पेयरिंग पे क्लिक करने से पहले एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो यहाँ पे स्लाइड डाउन करना है, यहाँ पे आपका ब्लूटूथ जो है ये ऑन होना चाहिए। जो आपके smartwatch का ब्लूटूथ है कुछ इस तरीके से ऑन होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा ऑन हो गया। उसके बाद यहाँ से ऑलो करते हैं।
ऑलो करने के बाद वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है, सबसे ऊपर वाले फिर से ऑलो करना है, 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 जो भी परमिशन यहाँ पे मांगेगा आपको ऑलो कर देना है। उसके बाद स्टार्ट पेयरिंग पे हम क्लिक करते हैं यहाँ पे एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से देख सकते हो पेयरिंग स्टार्ट हो गया है। एंड थोड़ा सा हमें वेट करना है यहाँ पे। सो फ़ोन का Bluetooth on and location on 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 रहना चाहिए, आपको ध्यान रखना है। एंड smartwatch जो है फ़ोन के पास रहना चाहिए। सो, कुछ इस तरीके से हमें थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पे पेयरिंग हो रहा है। सो, यहाँ पे देख सकते हो आ गया है अवेलेबल वॉचेस, कुछ इस तरीके से आएगा। उसके बाद यहाँ पे पेयर पे क्लिक कर देना है। पेयर पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से पेयरिंग स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हो डिवाइस कनेक्टेड सक्सेसफुली। सो ये कनेक्ट हो गया है। उसके बाद यहाँ से ये तीनों परमिशन हमें ऑन कर देना है कुछ इस तरीके से वाइल यूजिंग द ऐप. फिर मैसेजेस को यहाँ पे ऑन करना है, यहाँ से ऑलो कर देना है, यहाँ से ऑलो कर देना है। फिर से यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से कंप्लीट जो है हमारा smartwatch connect हो गया है फ़ोन के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लेक्स कनेक्ट एंड यहाँ पे हम ब्लूटूथ से भी पेयर करने का आ गया है एंड पेयर कर लेना है। सो यहाँ से हम पेयर पे क्लिक कर देते हैं तो ब्लूटूथ से जो है हमारा पेयर हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हो। सो अगर ब्लूटूथ से आपका पेयर नहीं होता है तो आपको ब्लूटूथ सेटिंग में जाके चेक कर लेना है। कुछ इस तरीके से देख सकते हो फ्लेक्स कनेक्ट हमारा कनेक्ट हो गया है। अगर ये कनेक्ट नहीं होता है तो आपको सर्च करके डायरेक्ट इसको कनेक्ट करना है ब्लूटूथ से, उसके बाद ही जो है कॉलिंग फीचर्स आप यूज़ कर पाओगे। सो हमारा देख सकते हो कनेक्ट हो गया है एंड कनेक्ट होने के बाद देख सकते हो यहाँ से ब्लूटूथ कनेक्टेड एंड यहाँ पे बैटरी परसेंट शो हो रहा हो रहा है, फ्लेक्स कनेक्ट यहाँ पे शो हो रहा है। एंड यहाँ पे एक देख सकते हो फ़ोन करके यहाँ पे एक साइन है जहाँ पर राइट ब्लू टिक आ रहा है, तो ये ब्लू टिक आना चाहिए तभी जो आप कॉलिंग फीचर का यूज़ कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करते हैं फ्लेक्स कनेक्ट, इस पर हम क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो। यहाँ पे और, और फीचर्स आप कैसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले वॉच फेसेस का ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ ही ये, ये वॉच फेसेस हैं। आगे सी मोर पे अगर हम क्लिक करते हैं यहाँ पे, देन यहाँ पे क्लाउड क्लाउड पे अगर क्लिक करेंगे यहाँ पे तो काफ़ी सारे वॉच फेसेस आ जाएंगे क्लाउड बेस्ड, जो कि हम यहाँ से क्लिक करके एंड ईयर्स पे क्लिक करके आप जो है सिंपली सेट कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कस्टम वॉच फेसेस का ऑप्शन है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं एंड उसके बाद देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, तो ये प्लस वाले पे आपको क्लिक करना है। प्लस वाले पे क्लिक करने के बाद गैलरी सिलेक्ट कर लेना है आपको। गैलरी पे सिलेक्ट करने के बाद जो भी आपको फोटो सेट करना है वॉच पे वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको क्रॉप कर लेना है। उसके बाद यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। राइट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो टाइम पे आना है, टाइम पे आ जाना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे डिजिटल रखना है तो आप डिजिटल रख सकते हो, एनालॉग रखना है तो आप एनालॉग भी टाइम इसमें ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। सो अगर कुछ इस तरीके से हम एनालॉग रखते हैं, यहाँ से आप डिजिटल भी रख सकते हो, हम डिजिटल रखते हैं एंड यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा हमें वेट करना है, जैसे ये हंड्रेड परसेंट होगा हमारा खुद का फोटो जो है सेट हो जाएगा, तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड परसेंट होने ही वाला है एंड हंड्रेड परसेंट होते ही हमारा फोटो जो है वॉच पे सेट हो जाएगा।
सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से जो है आप काफ़ी सिंपली जो है खुद का फ़ोटो वॉच पे या फिर कोई भी पिक्चर जो है आप सेट कर सकते हो। सो कुछ इस तरीके से आप वॉच फेसेस का यूज़ कर सकते हो। आगे अगर बात करें तो यहाँ पे एक जनरल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है सेटिंग में। तो अगर हम जनरल पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से, देन यहाँ से कॉल रिमाइंडर को ऑन ऑफ कर सकते हो, कॉलिंग कॉलिंग को यूज़ करना है या नहीं। यहाँ से आप टाइम फॉर्मेट को 24 आवर में स्विच कर सकते हो। वेदर को यहाँ से ऑन कर, ऑन ऑफ कर सकते हो। राइज टू वेक फीचर को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। ऑटोमेटिक हार्ट रेट को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। डू नॉट डिस्टर्ब मोड को यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो अलार्म का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अलार्म ऑन ऑफ कर सकते हो या फिर अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो अलर्ट्स का ऑप्शन है, यहाँ से आप अलर्ट सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो ऐप नोटिफिकेशन का यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। अगर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं ऐप नोटिफिकेशन में, यहाँ से ऑलो कर देना है। ऑलो करने के बाद नोटिफिकेशन ओपन होगा। यहाँ से जो है बोट हब जो ऐप है बोट हब करके, इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद इसको जो है ऑलो कर देना है। यहाँ से जो है आपको ऑलो कर देना है। कुछ इस तरीके से ये नोटिफिकेशन एनेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक आना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। यहाँ से जो है ऑलो कर देना है। उसके बाद यहाँ से फिर से हम ऐप नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं। कुछ इस तरीके से ऑप्शंस ओपन होंगे। एक यहाँ पे चीज़ देखने के लिए मिल जाता है, काफ़ी सारे यहाँ पे ऐप का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। तो सपोज यहाँ पे अगर हमें व्हाट्सएप का ही नोटिफिकेशन चाहिए तो यहाँ से हम ऑन करेंगे। तो यहाँ पे ऑन करने के बाद अब कोई भी अगर व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन आता है फ़ोन पे तो वो हम वॉच पे रिसीव कर पाएंगे। सो एक बार आपको भेज के दिखाता हूँ दूसरे फ़ोन से व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन। सो मैं दूसरे फ़ोन से यहाँ से व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन सेंड कर रहा हूँ। इस स्मार्टफोन पे मैंने सेंड कर दिया है। एंड अभी देखेंगे, हम देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है आप व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन जो है रिसीव कर सकते हो। देख सकते हैं फ़ोन में भी रिसीव हुआ है एंड वॉच में भी रिसीव हुआ है। एंड इसको आप व्यू कैसे कर सकते हो, सिंपली इस साइड स्लाइड करना है। यहाँ से जो आप देख पाओगे जो भी नोटिफिकेशन रिसीव होंगे आप यहाँ पे सिंपली जो है व्यू कर सकते हो। एंड यहाँ से आप डिलीट ऑल पे क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हो। कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन का आप यूज़ कर सकते हो। मैंने लाइव आपको दिखा दिया। इसी के साथ बात करें bluetooth calling का, तो यहाँ से bluetooth calling पे क्लिक करते हैं। एंड उसके बाद यहाँ से आप कॉन्टैक्ट जो है ऐड कर सकते हो। सो यहाँ पे कॉन्टैक्ट सिंक पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको प्लस पे क्लिक करना है, जो ऊपर में ऑप्शन है प्लस। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पे जो भी आपको नंबर सेव करना है वो आपको सर्च कर लेना है। सो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ, यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसका डन कर देना है। डन करने के बाद कुछ इस तरीके से जो है वो नंबर सेट हो जाएगा। सो ये अभी सेव हो गया है। आपको अगर वॉच में जाके दिखाऊं कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे आते हैं एंड डाउन करते हैं। यहाँ से देख सकते हैं फ़ोन का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ से अगर हम कॉन्टैक्ट में जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो ये नंबर हमारा सेव हो गया है। कुछ इस तरीके से आप सेट कर सकते हो नंबर। एंड अब अगर मैं कॉल करके दिखा दूँ तो अगर मैं कॉल करता हूँ तो वॉच में भी जो है कॉल आएगा। सो मैं दूसरे स्मार्टफोन से मैं कॉल करता हूँ इस स्मार्टफोन पे सो, मैंने वहाँ से कॉल कर दिया है एंड अभी हम देखेंगे कैसे जो है कॉलिंग का नोटिफिकेशन जो है वॉच में भी रिसीव होता है। सो, मैंने कॉल कर दिया है, थोड़ा सा हम वेट करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कॉल आ गया है। तो देख सकते हैं स्मार्टफोन पे भी कॉल आ गया है एंड smartwatch पे भी कॉल आ गया है। एक इसमें प्रॉब्लम आ रहा है कि नंबर शो हो रहा है, नेम शो नहीं हो रहा है, ये इशू आ रहा है एंड इसका कोई सॉल्यूशन भी नहीं निकल रहा है। अगर हम कॉन्टैक्ट भी सेव कर दे रहे हैं फिर भी जो है नंबर शो हो रहा है। तो हालांकि कुछ इस तरीके से कॉलिंग फीचर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप कॉल को रिसीव भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से। रिसीव करने के बाद यहाँ से जो आप म्यूट कर सकते हो, यहाँ से स्पीकर का वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो एंड यहाँ से जो है आप रिजेक्ट भी कर सकते हो। कुछ इस तरीके से कंप्लीट जो है कॉलिंग फीचर का यूज़ कर सकते हो। एक चीज़ आपको बता दूं, अगर आप कहीं भी जाते हो तो बैक आने के लिए आप इस बटन का यूज़ कर सकते हो, अगर बैक आना है आपको। तो ये हो गया bluetooth calling. यहाँ पे देख सकते हो वेयर डिटेक्शन है, इसको भी आप ऑन ऑफ कर सकते, मतलब किस हैंड में आप पहनते हो वॉच को वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो वाइब्रेशन मोड, यहाँ से कितने स्ट्रॉन्ग या फिर वीक वाइब्रेशन के इंटेंसिटी जो है आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से कैमरा कंट्रोल यूज़ कर सकते हो, वॉच को डिस्कनेक्ट कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो वॉच को, वॉच के बारे में देख सकते हो, यहाँ से अनबाइंड कर सकते हो वॉच को, यहाँ से डिस्कनेक्ट कर सकते हो ऐप से। एंड कंप्लीट कुछ इस तरीके से जो है कनेक्ट करके smartwatch को फ़ोन से आप यूज़ कर सकते हो। बाकी चैनल को Subscribe करके बाजू में बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा एंड वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।